हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my channel Swati ki Pathshala. और आज हम पढ़ने जा रहे हैं उत्तराखंड के उद्योग एवं औद्योगिक विकास। तो इस पे जो वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन है, वस्तुनिष्ठ जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो हम करेंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या है, राज्य में हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा को उत्पादित करने में निम्न में से कौन सा कच्चा माल प्रयोग में लाया जाता है? तो मोस्टा को उत्पादित करने में बांस, रिंगाल, चीड़ वृक्ष की छाल या पांगड़ वृक्ष की लकड़ी। तो रिंगाल यूज किया जाता है मोस्टा को उत्पादन करने के लिए। क्वेश्चन नंबर टू है, स्वतंत्रता से पूर्व राज्य में व्यापार कैसे किया जाता था? तो स्वतंत्रता से पूर्व राज्य में व्यापार मेलों द्वारा, प्रदर्शनियों प्रदर्शनियों द्वारा, मध्यस्थों के द्वारा किया जाता था। ये सभी ऑप्शन सही है, उपरोक्त सभी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, राज्य में कागज का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ स्थित है? तो राज्य में कागज का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ पर स्थित है? लाल कुआँ में स्थित है। राज्य में निम्नलिखित स्थानों में से कत्था फैक्ट्री कहाँ स्थित है? तो कत्था फैक्ट्री निम्न में से कहाँ पर स्थित है? चार इसमें ऑप्शन है, देखिए नैनी डांडा पौड़ी गढ़वाल, हल्द्वानी नैनीताल, लच्छीवाला देहरादून या बहादराबाद हरिद्वार। तो इसका सेकंड ऑप्शन राइट है, हल्द्वानी नैनीताल में कत्था फैक्ट्री स्थित है। क्वेश्चन नंबर फाइव, पिथौरागढ़ से एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूर पर स्थित वह स्थान जहां ऊनी वस्तुएं शॉल, कालीन, कंबल, पंखी, पश्मीना, दुशाले आदि मिलती हैं। तो कौन सी ऐसी जगह है? मुंशियारी जो जगह है पिथौरागढ़ में, ये इन सभी चीज़ों के लिए फेमस है। पिथौरागढ़ से एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूर पर स्थित है। पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट पे ही पड़ता है। यहाँ पे शॉल, कालीन, कंबल, पंखी और पश्मीना दुशाले इन सभी ऊनी वस्तुओं के लिए फेमस है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, उत्तराखंड राज्य के सृजन के समय ग्यारहवें वित्त आयोग ने इसे निम्नांकित राज्य का दर्जा दिया था। देखिए उत्तराखंड के का जब उत्तराखंड राज्य बना था तो उस उस समय ग्यारहवें वित्त आयोग ने इसे कैसे राज्य का दर्जा दिया था? तो इसे किसका दर्जा, क्या इसको गरीबी गरीब पहाड़ी राज्य का दर्जा दिया गया या अविकसित राज्य की का दर्जा दिया गया, या नेक्स्ट है विशेष वर्ग का राज्य इसका दर्जा दिया गया, तो इसे विशेष वर्ग का राज्य का दर्जा दिया गया। सिक्स का सी ऑप्शन राइट है। सेवंथ क्वेश्चन देखिए, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर प्राप्त कीजिए। तो सूची वन में है ये जो भी यहाँ पे सरकारी विभाग है, उनके नाम है और दूसरे में है जगह है। तो कुमाऊं मंडल विकास निगम निगम, कुमाऊं मंडल विकास निगम ये कहाँ पर है? ये नैनीताल में स्थित है। जीबी पंत चीनी मिल, जीबी पंत चीनी मिल जो है ये कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है किच्छा में, ठीक है। नेक्स्ट है एच एम टी घड़ी इकाई, ये कहाँ पर स्थित है? ये रानी बाग में स्थित है। और B H E L, B H L कहाँ पर स्थित है? हरिद्वार में स्थित है। तो ए का थर्ड ऑप्शन राइट है और बी का, बी के लिए इसमें देखिए फोर्थ वाला ऑप्शन राइट है। तो ये डी वाला ऑप्शन, ठीक है, डी वाला ऑप्शन इसमें राइट है। तो फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, कुमाऊं मंडल विकास, कुमाऊं मंडल विकास निगम कहाँ पर स्थित है? नैनीताल में। जीबी पंत चीनी मिल कहाँ पर स्थित है? किच्छा में। एचएमटी घड़ी इकाई कहाँ पर स्थित है? यह रानी बाग में स्थित है। और बीएचईएल कहाँ पर स्थित है? हरिद्वार में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राज्य की अधिकांश कागज मिले हैं। तो राज्य की अधिकांश कागज मिले कहाँ पर स्थित है? उधम सिंह नगर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, अल्मोड़ा के झिरौला व पिथौरागढ़ के चंडाक में कौन से कारखाने हैं? तो यहाँ पे कौन से कारखाने हैं? यहाँ पे मैग्नेसाइट के कारखाने हैं, ठीक है। कहाँ पर? अल्मोड़ा के झिरौला और पिथौरागढ़ के चंडाक में मैग्नेसाइट के कारखाने हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, राज्य सरकार ने औद्योगिक विकास को गति प्रदान करने के लिए किस वर्ष तक के लिए विजन प्लान तैयार किया? किस वर्ष तक का विजन प्लान तैयार किया गया था? विजन प्लान जो है ये 2020 तक के लिए तैयार किया गया था, ठीक है। औद्योगिक विकास को गति प्रदान करने के लिए एक विजन प्लान बनाया गया था 2020 तक के लिए। क्वेश्चन नंबर 11 है, राज्य में नई औद्योगिक नीति घोषणा की घोषणा की गई। तो राज्य में नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई? मार्च 2003 में। मार्च 2003 में नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देहरादून में आरबीआई की शाखा स्थापित की गई। तो देहरादून में आरबीआई की शाखा कब स्थापित की गई? जून 2006 में स्थापित की गई। उत्तराखंड ग्रामीण बैंक का गठन पूर्व के कितने बैंकों का विलय करके किया गया है? तो उत्तराखंड ग्रामीण बैंक का गठन पूर्व के चार बैंकों को लेकर किया गया है। चार बैंकों को लेकर इसका गठन किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राज्य में देश के बाईसवें राज्य के रूप में वैट लागू किया गया। तो वैट जो है ये कब लागू किया गया? एक अप्रैल 2005 को राज्य में वैट लागू किया गया। पंद्रहवा क्वेश्चन है, राज्य की सबसे पुरानी सूती मिल, सूती वस्त्र मिल है। तो राज्य की सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल कौन सी है? काशीपुर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, राज्य में पर्वतीय व दूरस्थ क्षेत्रों हेतु विशेष एकीकृत औद्योगिक प्रोत्साहन नीति एक अप्रैल 2008 को लागू की गई थी। यह नीति लागू रहेगी। तो यह जो नीति है ये कब तक लागू रहेगी? ये 31 मार्च 2018 तक लागू रहेगी। ठीक है, ये मतलब जो नीति थी ये 1 अप्रैल 2008 से 31 मार्च 2018 तक ही थी। ठीक है, और इस नीति का क्या नाम था? विशेष एकीकृत औद्योगिक प्रोत्साहन नीति। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से कौन औद्योगिक क्षेत्र सिडकुल द्वारा विकसित नहीं है? सिडकुल द्वारा देखिए पहले कौन कौन सा क्षेत्र विकसित है? पंतनगर है, कोटद्वार है, हरिद्वार है। लेकिन सिडकुल द्वारा विकसित कौन सा क्षेत्र नहीं है? काशीपुर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number eighteen, Bharat heavy electrical limited भेल निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? तो बी एच ई एल जिसे कहा जाता है, ये हरिद्वार के रानीपुर नामक स्थान पर है। Question number nineteen, Hindustan machine tools की इकाई निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? हिंदुस्तान मशीन टूल्स की इकाई कहाँ पर स्थित है? ये रानी बाग में स्थित है, काठगोदाम के पास रानी बाग में स्थित है। और ये कहाँ पे पड़ता है? नैनीताल जिले में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से किस स्थान पर सीमेंट फैक्ट्री स्थापित है? सीमेंट फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित है? चार इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं, रानी बाग, रानीपुर, रानी पोखरी, रानी खेत। तो अभी मैंने आपको बताया रानी बाग में क्या है? एचएमटी की इकाई है। अभी वो फिलहाल वहाँ पे कुछ काम ऐसे नहीं है, लेकिन वहाँ पे अगर ये क्वेश्चन आता है एचएमटी की इकाई कहाँ पर स्थित है, तो रानी बाग में स्थित है। रानीपुर, रानीपुर में क्या स्थित है? बी एच ई एल, ठीक है, जो हरिद्वार में स्थित है। रानीपुर स्थान पर बी एच एल की इकाई है। रानी पोखरी, रानी पोखरी में क्या स्थित है? सीमेंट की फैक्ट्री स्थित है। ये है राइट ऑप्शन, रानी पोखरी में सीमेंट की फैक्ट्री स्थापित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्न में से किस स्थान पर कोऑपरेटिव ड्रग्स फैक्ट्री स्थापित है? तो कोऑपरेटिव ड्रग्स फैक्ट्री कहाँ पर स्थित है? रानी खेत में स्थित है।
जितनी भी ये चीज़ें हैं, देखिए रानी के नाम से है, रानी बाग, रानीपुर, रानी पोखरी, रानी खेत, रानी बाग में फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, क्या है रानी बाग में। आज मैं आपको ये चीज़ रटवा के रहूँगी। रानी बाग, रानी बाग में क्या स्थित है? एच एम टी टूल्स की इकाई। रानीपुर हरिद्वार में क्या स्थित है? बीएचईएल की इकाई। रानी पोखरी में सीमेंट फैक्ट्री है और रानी खेत में कोऑपरेटिव ड्रग्स फैक्ट्री स्थित है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ़। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए क्या है। राज्य की अधिकांश सीमेंट फैक्ट्रियाँ केंद्रित हैं। तो अधिकांश जो सीमेंट फैक्ट्रियाँ हैं ये कहाँ पर स्थित हैं? ये देहरादून में स्थित है। राज्य की जितनी भी सीमेंट फैक्ट्रियाँ हैं ये देहरादून में स्थित है। Question number twenty three, Bharat electronics निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स बीईएल ये कहाँ पर स्थित है? ये कोटद्वार में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? कोटद्वार में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्न औद्योगिक स्थानों में से सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला औद्योगिक स्थान है। तो सर्वाधिक क्षेत्रफल जिसने घेरा हुआ है, किसने घेरा हुआ है? एकीकृत औद्योगिक स्थान पंतनगर। ठीक है, पंतनगर में जो एकीकृत औद्योगिक स्थान है इसने सर्वाधिक क्षेत्रफल इसका है। ठीक है, next question number twenty five, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है? देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है ऋषिकेश में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिर ये बी वाला है ordnance factory, ordnance factory Raipur में स्थित है। इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग कहाँ पर स्थित है? लैंसडॉन में स्थित है। वैक्सीन वैक्सीन कारखाना कहाँ पर स्थित है? ये रानीखेत में स्थित नहीं है, तो इसका डी वाला सुमेलित नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। निम्न उद्योगों व स्थान में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें ऊनी वस्त्र उद्योग कहाँ पर है? ऊनी वस्त्र उद्योग नैनीताल में है। कालीन उद्योग पिथौरागढ़ में है। ताम्र उद्योग अल्मोड़ा में स्थित है। कत्था उद्योग, कत्था उद्योग जो है ये देहरादून में स्थित नहीं है। ये कहाँ पर स्थित है? यह कहाँ पर स्थित है? हल्द्वानी नैनीताल में स्थित है। कत्था उद्योग हल्द्वानी में, जो नैनीताल जिले में पड़ता है, में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्न में से कौन स्थल चर्म उद्योग के लिए नहीं जाना जाता? चर्म उद्योग चमड़े के लिए नहीं जाना जाता। जोहार घाटी, नाचनी क्षेत्र, लोहा घाट या डोईवाला क्षेत्र। तो इसका राइट ऑप्शन है डोईवाला क्षेत्र, चर्म उद्योग के लिए नहीं जाना जाता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, हस्तशिल्प व हथकरघा के विकास हेतु क्राफ्ट डिजाइन क्षेत्र की केंद्र की स्थापना की गई है। तो देखिए कहाँ पर की गई है? काशीपुर में हस्तशिल्प या हथकरघा की विकास हेतु क्राफ्ट डिजाइन क्षेत्र की स्थापना की गई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, राज्य में सिल्क पार्क की स्थापना की जा रही है। सिल्क पार्क की स्थापना कहाँ पे की जा रही है? देहरादून में की जा रही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, राज्य के शिल्प उत्पादों को दूसरे राज्यों में किस ब्रांड नेम से बेचा जा रहा है? तो किस ब्रांड नेम से बेचा जा रहा है? हिमाद्री ब्रांड से बेचा जा रहा है। राज्य के जितने भी शिल्प उत्पाद हैं उन्हें दूसरे राज्यों में हिमाद्री ब्रांड के नाम से बेचा जा रहा है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। अगर मेरी वीडियो आपके लिए यूज़फुल है तो इसको इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you so much.